नमस्का राज़नमा टीवी पर आपका स्वागत हैं मैं प्रिया आपके साथ एक्ट्रेस और कंटेंट क्रियेटर कुशा कपीला जल्धी शिल्पा शेटी स्टारर फिल्म सुखी और भूमी पैडनेकर स्टारर थैंक्यू फॉर कमिंग में नजर आएगी तलाक के बाद से ही कुशा अपनी परसनल लाइफ को लेकर काफी सुर्ख्यों में रही है बिते दिनों कुशा का नाम एक्टर अर्जुन कपूर के साथ जोड़ा जा रहा था वही अब कुशा ने हाली में बताया कि ट्रोलिंग के बीच वो लोगों की इस सोच से कैसे निपट रही है एक इंटर्वियो में कुशा ने कहा अगर आप ये सोचते हैं कि लोग हमेशा आपके बारे में अच्छी बाते ही कहें तो इसका मतलब यह है कि आप लोगों की सोच को कंट्रोल करना चाहते हैं आपको हर समय इस बात से फर्ख पड़ता है कि लोग आपके बारे में क्या बाते करते हैं। एक्टरिस ने कहा कि लोगों की सोच पर कंट्रोल कर पाना नामोमकीन है। खास कर कि तब जब कोई पब्लिक फिगर हो। कुशा ने लोगों से कहा कि लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं और उनसे क्या उमिद करते हैं वो इस बारे में नहीं सोचती है उन्होंने कहा मैं वो इंसन नहीं बना चाहती हूँ जो 50 साल की उम्र में ऐसा मैसुस करें कि उसने अपनी जिंदगी नहीं जी जो करना चाहती थी वो नहीं किया अपना सब कुछ दे दिया लेकिन कभी खुद के लिए नहीं सोचा मैं ऐसी जिन्दगी नहीं जीना चाहती हूँ कुछ दिने पहले इसी के साथ बने रहे है राज़नमा टीवी के साथ धर देमाद